Hello friends, welcome to Aryan Academy. I am Ravi Jain. आज मैं आप लोगों को मैजिकल मैथ्स ऑफ ट्रिक्स के topic में magic of maths, magic of maths means how can we find 11 cube to 100 cube easily with a magic tricks. Means आज हमें 1 से लेके 100 तक के क्यूब सीखने हैं। यानी अभी तक तो आपने 1 से लेके 10 तक के क्यूब ही सीखे हुए हैं। आज मैं आप लोगों को एक ऐसी ट्रिक से इंट्रोड्यूस करा रहा हूं कि जिससे आप 11 क्यूब से लेकर 100 क्यूब तक इजीली आंसर फाइंड कर सकते हैं। अब आप सोच रहे होंगे sir how can it possible? It is possible. इसकी भी एक ट्रिक है। I hope आप लोगों को 1 से लेकर 10 तक के क्यूब तो आते ही होंगे, फिर भी 1 से लेकर 10 तक के क्यूब क्या है वो मैं यहाँ बोर्ड पर आपको लिखकर बताता हूँ। जैसे कि 1 का क्यूब 1 होता है, 2 का क्यूब 8 होता है, 3 का cube 27, 4 cube 64, 5 cube 125। उसी तरह से 6 cube 216, 7 cube 343, 8 cube 512, 9 cube 729 and 10 cube ये आपका रहेगा 1000। तो इस तरह से 1 से लेकर 10 तक के सारे क्यूब आप लोगों को आते हैं। अब हमारा जो मेन topic है जिसे हम सीख रहे हैं वो है हमारा 11 क्यूब टू 100 क्यूब। अब ये कैसे निकालने हैं इसकी जानकारी मैं आपको दूंगा। तो सबसे पहले हम इस topic को सीखने से पहले क्यूब का मतलब भी जान लें। क्यूब का मतलब होता है किसी भी नंबर्स का उसी नंबर्स को 3 बार मल्टीप्लाई करना। जैसे कि 2 का क्यूब है तो 2 को कितनी बार मल्टीप्लाई करना है, 3 टाइम। 2 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 2 मीन्स 2 2 जा 4, 4 2 जा 8। ओके, तो ये है क्यूब का मतलब। अब हम बात करते हैं 11 cube to 100 cube. 11 cube to 100 cube सीखने से पहले हमें 11 से लेके 99 तक के नंबर को 4 पार्ट में डिवाइड करना होगा। तो आइए देखते हैं वो 4 पार्ट कौन से हैं। तो हम सबसे पहले 11 टू 99 तक के नंबर को 4 पार्ट में डिवाइड करना सीखेंगे। सबसे पहले देखते हैं ऐसे नंबर्स के जिनका टेंस डिजिट 1 हो। टेंस डिजिट 1 हो मीन्स 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19। मीन्स हम 12 से स्टार्ट करेंगे। 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19। अब आप सोच रहे होंगे सर आपने 11 क्यों नहीं लिया, तो 11 न लेने का रीज़न भी आप आने वाले दो स्टेप्स में जान लेंगे। अब दूसरा टाइप्स जो है जिसका यूनिट डिजिट क्या हो, 1 हो। यूनिट डिजिट 1 हो मीन्स 21, 31, 41, 51, 61 up to 91। Okay, अब आपका जो क्वेश्चन था कि सर आपने 11 क्यों नहीं लिया, तो 11 इसलिए नहीं लिया कि हमारा जो तीसरा पार्ट है उसमें दोनों डिजिट सेम होंगे। दोनों डिजिट सेम होंगे मीन्स 11, 22, 33, 44 अप टू 99। ओके, और हमारा जो फोर्थ पार्ट है जिसमें डिफरेंट टाइप ऑफ डिजिट जैसे कि 2, 3, 5, 2, 2, 4, 3, 9, इस तरह के डिजिट। तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि 11 से लेकर 99 तक के जितने भी डिजिट्स हैं उन्हें हमें अलग-अलग पार्ट में डिवाइड करना है। अलग-अलग पार्ट का मतलब उन्हें हमें फोर पार्ट में डिवाइड करना है। ओके, तो वो फोर पार्ट कौन से हैं आपके? पहले कि जिसका टेंस डिजिट क्या हो, 1 हो। दूसरा जिसका यूनिट डिजिट 1 हो, जहाँ पे दोनों नंबर्स कैसे हों, सेम हो। और थर्ड अदर डिजिट। ओके, अब बात करते हैं ट्रिक की। ट्रिक में सबसे पहले मैं आपको जिनका टेंस डिजिट क्या हो, 1 हो, उसकी बात करते हैं। मीन्स ये ट्रिक सबसे पहले हम किसके लिए सीखेंगे, for tens digit 1। Okay, for tens digit 1। हम ये ट्रिक किसके लिए सीखने जा रहे हैं, जिसका टेंस डिजिट क्या हो, 1 हो। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले हम 12 का स्क्वायर करेंगे, 12 का क्यूब करेंगे। ओके, हमें 12 का क्यूब करना है। तो क्यूब करने के लिए मैं आपको एक ट्रिक देता हूं इन दो के लिए, जिसका टेंस डिजिट 1 हो और यूनिट डिजिट 1 हो। जिसका टेंस डिजिट 1 हो वहां आपको क्या करना है, पहले नंबर्स जो दिया है वो उतार लेना है। मीन्स आपको क्या करना है, 1 और 2, मीन्स 1 के राइट साइड जाना है। अब यहाँ पर आपका डिजिट क्या दिया हुआ है, 2। अब आपको इसका 2 का स्क्वायर लिखना है। 2 का स्क्वायर कितना होता है, 4, और 2 का क्यूब कितना होता है, 8। बोलो ये स्टेप समझ में आया? आइए एक और डिजिट यहाँ पर लेकर बताता हूँ, जैसे कि 13 क्यूब। ओके, क्या करना है, पहले हमें 1 और 3 लिख लेना है। अब 3 का स्क्वायर कितना होता है, 9, और 3 का क्यूब कितना होता है, 27। अंडरस्टूड? अब सेकंड स्टेप की बात करते हैं। दूसरे स्टेप की अगर बात करें तो आपको इन दोनों डिजिट पे गोला बना लेना है, यानी हमें भी इन्हें काउंटिंग में लेना नहीं है। अब हम इन दो डिजिट जो है 2 और 4 इसका यूज़ करेंगे। अब इन दोनों डिजिट का डबल कर दीजिए, 2 का डबल 4 और 4 का डबल 8। Now plus it. अब इसे आप प्लस कर दीजिए। देखिए 8, 4 and 8, 12, carry 1, 2 and 1 3, it is a 7 and 1. So the 12 cube is 1728. Understood everyone? इसी एग्जाम्पल को भी सॉल्व करके देख लेते हैं। यहाँ पर वही करना है, फर्स्ट और लास्ट डिजिट पे क्या बना देना है आपको, सर्कल, यानी अब आपके जो दो डिजिट बचे हैं उसका आपको क्या कर देना है, डबल करना है। 9 का डबल कितना होता है, 18, 3 का डबल कितना होता है, 6।
क्लियर? देखते हैं इसका क्या आंसर आएगा। 27 की 7 कैरी 2। एक बात और बताऊंगा, आप जब ये डिजिट यूज़ करेंगे तो ये एक सिंगल डिजिट मानकर चलेंगे। यहाँ पर 27 लिखा है तो 27 का हम 7 लिखेंगे और कैरी क्या कर देंगे, 2 इधर फॉरवर्ड कर देंगे। अब 18 और 9 27, 27 और 2 29। ओके, अब कैरी क्या आएगी इसकी, 2, 3 2 5 and 6 11, carry 1 and it is 2। It is your answer. So 13 cube is equal to 2197। I hope कि आप लोगों को जिसका टेंथ डिजिट 1 है उसकी ट्रिक बहुत जल्दी समझ में आ गई होगी। अब हमारा दूसरा स्टेप है कि जिसका यूनिट डिजिट क्या हो, 1 हो। यूनिट डिजिट 1 हो मीन्स, अब हम, अ, ये मैं मिटा देता हूं क्योंकि ये आप लोगों को आता ही है। ओके, चलिए देखते हैं अब इसको हम। अब हम सेकंड, हमारा जो सेकंड टाइप के डिजिट है जिसका यूनिट डिजिट क्या है, 1 है, तो उसे कैसे सॉल्व करेंगे। अब हमें निकालना है 21 का क्यूब। ओके, तो 21 का क्यूब निकालने के लिए इसका रिवर्सिबल आएगा। देखिए यहाँ पर 12 था तो हमने पहले 1 2 लिखा, अब यहाँ पे 21 है तो हम इस तरह से लिखेंगे 1 2, यूं उल्टा जाएंगे, लेफ्ट साइड सॉल्व करेंगे। अब 2 का स्क्वायर कितना होता है, 4, और 2 का क्यूब कितना होता है, 8। ओके, एक और एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे कि, अ, 41 क्यूब। ओके, 41 क्यूब के लिए हम क्या करेंगे, पहले यहाँ पर 4 और यहाँ पर 1। अब 4 का स्क्वायर कितना होगा, 16, और 4 का क्यूब कितना होगा, 64। क्लियर? अब वही सिस्टम, फर्स्ट और लास्ट डिजिट पे क्या करना है, हमें राउंड बना देना है। ओके, और जो बीच में डिजिट बचे हुए हैं उसको क्या कर देना है, डबल कर देना है। चलिए 2 का डबल कितना होता है, 4, 4 का डबल कितना होता है, 8, then 1 6 8 4 2 carry 1, 8 4 2 means 8 4 12, 12 की 2 और कैरी 1। हाँ, नहीं तो आप यूँ सोचो कि सर 8 और 4 2 नहीं होता है, 8 और 4 तो 12 होता है। तो 8 और 4 12, here 2 and carry 1, 8 and 1 9, it is your answer. Same trick here, double करेंगे इसका, 4 का डबल 8, इसका डबल 32। ओके, नाउ 1 12 की 2 carry 1, 32 and 16 48, because 16 2 जा 32 एंड 30, uh, 16 3 जा 48 and 1 49 carry 4, it is a 6 8 9 2 1। Calculator से आप काउंट कर सकते हैं। अब हम ऐसे नंबर्स का क्यूब सीखेंगे जिनके दोनों के दोनों डिजिट कैसे होते हैं, सेम होते हैं। यहाँ पर मैंने एग्जांपल दे रखा है 11, 22, 33, 44। ओके, तो ये जो ट्रिक है वो बहुत ईजी है। कैसे, आइए देखते हैं। सबसे पहले हम 11 का क्यूब करेंगे।
11 का, जहां पर आपके दोनों डिजिट क्या हो, सेम हो, उसका क्यूब करने की सबसे इजी ट्रिक जो है वो मैं आपको बता रहा हूं। सबसे पहले आपको दोनों डिजिट का क्यूब, यानी दोनों डिजिट का क्यूब यानी कि वो तो सेम डिजिट है, तो उसी डिजिट का क्यूब फोर टाइम लिखना है। वन का क्यूब वन, वन का क्यूब वन, वन का क्यूब वन और वन का क्यूब वन। ओके, एक और एग्जाम्पल आपके सामने ट्वेंटी टू क्यूब, क्या करना पड़ेगा, टू का क्यूब आपको कितनी टाइम लिखना है, फोर टाइम लिखना है, means eight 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 and eight. Okay, अब वही हमारी ट्रिक, क्या करेंगे हम, फर्स्ट और लास्ट डिजिट को राउंड में रख देंगे। तो रहे हमारे डिजिट का क्या करना है, हमको डबल करना है। डबल करना है मीन्स वन का डबल टू, वन का डबल टू। अब इसे हम क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे, one three three one. Okay, यानी आपको ये भी अब अपने आप समझ में आ गया होगा कि हमें क्या करना है, एट का डबल लिखना है। एट का double means sixteen sixteen. Now add it, eight eight and sixteen twenty four, carry two, eight and sixteen twenty four और two twenty six, carry two and it is ten. It is your answer. Any problem is here? एक और एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे कि थर्टी थ्री, थर्टी थ्री का क्यूब हमें लिखना है, तो हमें पहले क्या करना पड़ेगा, थ्री का क्यूब फोर टाइम लिखना पड़ेगा। तो क्या करेंगे हम, twenty seven, twenty seven, twenty seven and twenty seven. Okay, अब हमारी ट्रिक के अकॉर्डिंग हमें क्या करना है कि फर्स्ट और लास्ट डिजिट को राउंड में रख देना है। अब बीच में जो दो डिजिट बचे उनका हमें क्या करना है, डबल। ट्वेंटी सेवन का डबल कितना होता है, फिफ्टी फोर। तो ये हुआ यहाँ पर फिफ्टी फोर। अब हम इसे ऐड कर देंगे। ऐड करने का मतलब है कि आपको जब ये डिजिट यूज़ करना है तब इसे एक सिंगल डिजिट के फॉर्म में यूज़ करना है, यानी कि ट्वेंटी सेवन है तो ट्वेंटी सेवन का सेवन और कैरी टू, और ट्वेंटी सेवन और फिफ्टी फोर एटी वन होता है, एटी वन और टू कितना होगा, eighty three, carry eight. Okay, twenty seven and fifty four eighty one होता है, एटी वन और eight eighty nine and it is eight, और ट्वेंटी सेवन और एट थर्टी फाइव होता है। तो हमारा आंसर जो आएगा वो thirty five thousand nine hundred thirty seven. आप कैलकुलेटर से कैलकुलेट कर सकते हैं। अब हम फोर टाइप के नंबर का क्यूब करना सीखेंगे। ओके, यहाँ पर नंबर ऐसे होंगे जो टू थ्री, जैसे twenty three, fifty two, twenty four, thirty nine, क्योंकि इनके अलावा अब यही नंबर बचे हुए हैं। तो इनका क्यूब हमें कैसे करना है, सबसे पहले हम देखेंगे ट्वेंटी थ्री का क्यूब। ओके, ट्वेंटी थ्री का क्यूब, ट्वेंटी थ्री का क्यूब करने से पहले मैं आप लोगों को इसके जो स्टेप्स हैं वो बताऊंगा। जैसे कि पहला हमें क्या करना है, पहले टू का क्यूब लिख लेना है, और बाद में थ्री का क्यूब यानी कि ट्वेंटी सेवन, यानी हमारे फर्स्ट और लास्ट डिजिट आ गए। अब हमारे कितने डिजिट बचे बीच में? इस ट्रिक में अभी तक मैंने चार ही नंबर यूज़ किए हैं, यानी चार प्लेस यूज़ किए हुए हैं, वन टू थ्री एंड फोर। तो यहाँ पर जो टू नंबर है वो कैसे लिखने, अब जरा वो ध्यान से देखिए। तो यहाँ पर लिखने के लिए इस नंबर का स्क्वायर कीजिए, यानी टेंस का आपको क्या करना है, स्क्वायर करना है और उसका मल्टीप्लाई यूनिट में कर देना है। आपका जो ये स्टेप है मेरा, जिसे मैं नाम देता हूँ फर्स्ट, ओके, यहाँ नंबर लिखने के लिए फर्स्ट स्टेप आपका क्या रहेगा, आपको टेंस का स्क्वायर करना है। क्या करना है, टेंस का स्क्वायर करना है और उसका मल्टीप्लाई किससे कर देना है, यूनिट से। ओके, तो देखेंगे टू का स्क्वायर कितना होता है, फोर, और फोर थ्री जा ट्वेल्व। ओके, इसके बाद का स्टेप देखेंगे हम सेकंड में, सेकंड स्टेप देखेंगे हम। सेकंड स्टेप में आपको क्या करना है कि टेंस का मल्टीप्लाई यूनिट के स्क्वायर में करना है। किसमें, यूनिट के स्क्वायर में कर देना है, यानी टेंस वैसे का वैसा ही रहेगा, यानी टू और थ्री का स्क्वायर कितना होता है, नाइन, यानी कि आपका क्या हो जाएगा, नाइन टू जा eighteen. It's a very easy, simple है। देखिए आपका पहला स्टेप क्या रहेगा, टेंस का स्क्वायर करना है और उसका यूनिट में मल्टीप्लाई करना है और वो आपको यहाँ लिख लेना है। उसके बाद आपको टेंस का मल्टीप्लाई यूनिट के स्क्वायर में कर देना है, यानी कि वो आपको यहाँ लिख लेना है। फिर हमारी ट्रिक जो जैसी थी वैसी की वैसी चलेगी, एकदम सिंपल। एट और ट्वेंटी सेवन हम क्या करेंगे, राउंड में लिख लेंगे और रहे हुए इन डिजिट का क्या करेंगे, डबल। डबल मीन्स एटीन का डबल होता है थर्टी सिक्स और ये हो गया ट्वेंटी फोर। अब इन्हें मुझे क्या कर देना है, प्लस कर देना है। ट्वेंटी सेवन की सेवन कैरी टू, एटीन और टू ट्वेंटी और ये थर्टी सिक्स कितना हो जाएगा, fifty six carry five, twelve twenty four thirty six and five forty one carry four and eight and four twelve. It is your answer. तो इसकी ट्रिक में आपको एक सिंपल बात याद रखनी है, आपको पहले यानी कि टेंस डिजिट और यूनिट डिजिट का क्या करना है, क्यूब लिख देना है। फिर सेकंड यहाँ पर जो बीच में लिखने के लिए जो नंबर है उसके स्टेप्स मैंने क्या बताए हुए हैं, टेंस का square multiply unit, tens and multiply unit square. तो इस तरह से आप इसका आंसर निकाल सकते हैं। अगर आप अभी भी सेटिस्फाइड नहीं है तो एक एग्जाम्पल हम और ले लेते हैं, जैसे कि हम लेते हैं फिफ्टी टू, ओके, फिफ्टी टू का क्यूब देखेंगे। फिफ्टी टू का क्यूब देखेंगे, उसमें हमें पहले पहला स्टेप मैंने क्या बताया कि फर्स्ट यानी कि आपका टेंस डिजिट और यूनिट डिजिट का क्यूब लिखना है। यहाँ पर आपका यूनिट जो है टू है और टेंस जो है वो फाइव, यानी one twenty five and eight. Okay clear. अब हमारा ये सिस्टम यूज करेंगे हम, टेंस का स्क्वायर यानी कि फाइव का square twenty five, twenty five to जा फिफ्टी। क्लियर। अब टू का स्क्वायर कितना होगा, फोर, और फोर फाइव जा twenty. Easy. इसके बाद का स्टेप आपको पता ही है, हमें क्या करना है, फर्स्ट और लास्ट स्टेप को राउंड करना है। अब इनका डबल लिख दीजिए हंड्रेड फोर्टी। अब इसे हम क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे, एट सिक्सटी की zero carry six, hundred, one fifty and one fifty six carry fifteen and it is a one hundred and forty. It is your answer. आप इसे कैलकुलेटर से कैलकुलेट करके देख सकते हैं। इस तरह आप इस ट्रिक का यूज़ करके वन से लेके हंड्रेड तक के क्यूब इजीली क्या कर सकते हैं, फाइंड कर सकते हैं। और dear friends, I request you, आप ज़रूर इसकी प्रैक्टिस कीजिए। और अगर कोई क्यूब निकालने में आपको कोई प्रॉब्लम होता है तो मुझे comment box में भेज सकते हैं। एक रिक्वेस्ट और करना चाहूँगा कि आज ये जो पैंडेमिक यानी कि कोरोना का जो डर फैला हुआ है लोगों में, आज ये कोरोना ने जिस तरह से पूरे विश्व को हचमचा रखा हुआ है, इससे डरिए मत और इसके प्रिकॉशन हमेशा यूज़ किए। ज़्यादा से ज़्यादा आप घर रहिए और सुरक्षित रहिए।